एक सेकेंड एक सेकेंड। चलिए, हेलो साथियों नमस्कार। चलिए अब आ रही होगी आवाज। हेलो साथियों नमस्कार, मैं अतुल तिवारी आप सभी का exampur परिवार में स्वागत करता हूं। तो चलिए बिल्कुल लाइव हूं मैं आप लोगों के सामने। चलिए मैंने देखा नहीं कि माइक एक्चुअली ऑफ था, मैंने माइक को देखा नहीं, चेक नहीं किया है, माइक ऑफ था, बट कोई बात नहीं है। तो आइए हम जानेंगे कि मध्य प्रदेश ने 88 साल के बाद क्या इतिहास बनाया है, है ना। इस इतिहास के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे और जानेंगे कि मध्य प्रदेश ने क्या इतिहास बनाया है, क्या इतिहास रचा है और क्या-क्या महत्वपूर्ण पॉइंट्स होंगे जो आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेंगे, है ना। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक पिक्चर लगी हुई है कि यहाँ पे देख सकते हैं बड़े, है ना, काफी अच्छी है, जिसपे काफी चेहरे खिलते हुए हंसते मुस्कुराते यहाँ पे सारे फेस देख दिख रहे होंगे आप लोगों को। तो मध्य प्रदेश बच्चों 88 सालों के बाद चैंपियन बना है रणजी ट्रॉफी का, ठीक है। दो दूसरी बार ऐसा हुआ है कि मध्य प्रदेश जो है फाइनल में पहुंची है। और सबसे बड़ी बात यह कहते हैं कि इतिहास दोहराता है। सबसे कहा जाता है ना, आपने इतिहास में सुना होगा या कभी लोगों से, बड़े बुजुर्गों से, किताबों में कहीं ना कहीं हम लोग ऐसे कोट्स देखने को मिल जाते हैं कि इतिहास अपने आप को रिपीट करता है, इतिहास अपने आप को दोहराता है। तो इस बार भी सेम ग्राउंड था, है ना। अपोजिशन की जो टीम थी वो थोड़ी दूसरी थी, यानी कि अलग थी, दूसरी टीम थी, लेकिन ग्राउंड वही था, सब कुछ वही था, मैच भी वही था और कह सकते हैं कि ट्रॉफी भी वही जहां पर कि भारत ने, सॉरी, मध्य प्रदेश ने इतिहास रचा। तो बच्चों रणजी ट्रॉफी जो है मध्य प्रदेश ने 88 साल में, 88 साल के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि जीता है। इसके पहले अगर मैं बात करूं तो 1999 में, 1999 में, अभी हम सारी बातों पे चर्चा करेंगे, सारी डिटेल, ठीक है, सारी डिटेल यहाँ पे कवर की गई, हर एक एक छोटे छोटे पॉइंट्स को कवर किया गया है, जिसमें कि आपको हर, मतलब जैसे कि एग्जाम के लिए सारी चीजें कवर हो जाएं, एक भी पॉइंट को मिस नहीं किया गया है। तो बस बने रहिएगा आप लोग और एक बार जल्दी से सेशन को लाइक, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि हम और भी बच्चों के साथ कनेक्ट हो पाए। और अपने दोस्तों को भी बता दीजिएगा कि जितने भी पॉइंट्स हैं यहाँ पे सभी एक कलेक्ट कर लेंगे, आप उनको बता सकते हैं, इन्फॉर्म कर सकते हैं, जैसे कि उनके भी एग्जाम के लिए चीजें यूजफुल रहेंगी, ठीक है। तो मध्य प्रदेश ने बच्चों, जैसे कि आपको पता है कि रणजी ट्रॉफी जिसकी शुरुआत हुई थी 1934-35 में, ठीक है, 1934-35 के समय पर जब रणजी ट्रॉफी की शुरुआत होती है, तो याद रखना उससे लेकर आज तक यानी कि 2022 तक मध्य प्रदेश दो बार ऐसा रहा है कि फाइनल में पहुंचा है। और वो ईयर था एक बार 1999 का। 1999 में मध्य प्रदेश ने रणजी ट्रॉफी के फाइनल में जगह बनाई थी, लेकिन कर्नाटका से हार गया था। ग्राउंड कौन सा था? तो एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु था। टीम कौन थी अपोजिट में, यानी कि अगर हम बात करें तो जो फाइनल की टीम थी मध्य प्रदेश और कर्नाटका थी, जो कि 1999 की ये बात है। और 23 सालों के बाद फिर से वही सेम ग्राउंड था, यानी कि कर्नाटका बेंगलुरु, कर्नाटक के बेंगलुरु का एम चिन्नास्वामी स्टेडियम। और इसी मैदान पर फिर से दो बार दो टीमें एक साथ मिली, जिसमें से एक मुंबई और है ना इकतालीस बार की जो चैंपियन मुंबई और मध्य प्रदेश का मुकाबला हुआ, जिसमें कि मध्य प्रदेश ने आपको पता ही है कि मुंबई को हरा करके रणजी ट्रॉफी को अट्ठासी सालों बाद जीत लिया। तो देखो इसमें क्या रिकॉर्ड बने हैं, क्या महत्वपूर्ण रिकॉर्ड है, क्या एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा, सबसे ज्यादा रन किसने बनाए, सबसे ज्यादा विकेट किसने लिए, मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों का क्या इसमें योगदान रहा, किसने सबसे ज्यादा रन और विकेट लिए हैं, ये तमाम सारी चर्चाएं करेंगे। मध्य प्रदेश का कैप्टन, कोच, ऐसे तमाम सारी चीजों के बारे में, ऐसे तमाम जो महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं इन पे आइए चर्चा करते हैं। ठीक है, चलो भाई, हाँ बिल्कुल हम सभी बात करेंगे। बिल्कुल रुद्र वर्मा है ना, रुद्र वर्मा, विशाल, जानवी, शिखा, सभी बच्चे बिल्कुल हम चर्चा करेंगे। इसीलिए तो ये लाइव इवेंट कराया गया है और स्पेशली ये इवेंट आप लोगों के लिए करा गया कि हर एक, एक उस पॉइंट को कवर कर सके, क्योंकि कई बार होता है कि बच्चे होते हैं जो स्टूडेंट हैं वो कई सारे पॉइंट को मिस कर जाते हैं या फिर उनको ये नहीं पता होता है कि हमारे लिए काम का है भी या नहीं है, वो सिर्फ ये देख लेते हैं कौन जीता कौन हारा, है ना, बस इतनी सी बात खत्म हो जाती है। तो आओ देखिए इसी पे हम आगे चलते हैं ना। देखो बच्चों यहाँ पे जो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं ये सारे कवर किए गए हैं। सबसे पहला देखो बात करें तो है ना, सबसे पहले पॉइंट आपको बता दें कि देखो भाई साहब जो रणजी ट्रॉफी है, रणजी ट्रॉफी की सबसे पहली बात तो शुरुआत कब हुई थी बच्चों? रणजी ट्रॉफी की शुरुआत होती है 1934-35 में, ठीक है। स्पेशली ईयर की बात करें तो 1934 में रणजी ट्रॉफी की शुरुआत होती है, ठीक है। तो यहां पर जैसे कि हम बात कर लेते हैं कि 41 बार चैंपियन कौन है? मुंबई। मध्य प्रदेश पहले मध्य प्रदेश नहीं था, इस मध्य प्रदेश की टीम नहीं थी। आप सब जानते हैं कि मध्य प्रदेश तो बना 1956 में मध्य प्रदेश के नाम से। इसके पहले जो टीम हुआ करती थी मध्य प्रदेश की होलकर टीम थी, ठीक है। मध्य प्रांत की जो थी, यानी कि अगर हम बात करें जो मध्य भारत की टीम थी वो क्या थी? होलकर टीम थी, सी के नायडू टीम थी। तो ये अलग अलग टीमें हुआ करती थी, ठीक है। फिर इनका दो बाद में क्या कर दिया गया, आपस में मर्ज कर दिया गया जब मध्य प्रदेश बनता है और टीम कहलाई मध्य प्रदेश, ठीक है। ये 1956 का इतिहास है। कब की बात हम बात कर रहे हैं? 1956 का। तब से लेकर के आज तक के इतिहास में अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखेंगे मध्य प्रदेश दो बार फाइनल में पहुंचा, जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया है कि एक बार तो 1999 में जिसमें कर्नाटका से मध्य प्रदेश हार गया था, कर्नाटका चैंपियन रहा है। एम चिन्नास्वामी स्टेडियम जो कि बेंगलुरु में स्थित है, यहां पर फाइनल मैच हुआ था। और इस बार का जो फाइनल हुआ है, इस बार भी कहां पर हुआ? एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु कर्नाटक में, और मध्य प्रदेश विजेता रहा। तो देखो यहां पर सबसे पहले तो मध्य प्रदेश फाइनल में पहुंचकर मुंबई को कितने विकेट से हराया? छह विकेट से हरा दिया, ठीक है, छह विकेट से हरा दिया। मध्य प्रदेश पहली बार मध्य प्रदेश ने रणजी रणजी का खिताब जीत लिया, अपने नाम कर लिया, जो कि एक इतिहास हो गया। दूसरी चीज, एमपी बच्चों दूसरी बार ऐसा हुआ कि फाइनल में पहुंचा। सबसे पहले तो मैंने बताया जैसा कि आपको कि 1999 में 98 99 का जो सीरीज थी, है ना, जब 1998 99 की सीरीज थी इसमें मध्य प्रदेश पहुंचा था पर कर्नाटका से हारा था। दूसरा पॉइंट याद रखना, फाइनल मैच ये कहां पर हुआ? तो बेंगलुरु एम चिन्नास्वामी स्टेडियम कर्नाटक में, ठीक है, कहां पर? बेंगलुरु एम चिन्नास्वामी स्टेडियम कर्नाटक में ये पहुंचा मध्य प्रदेश फाइनल में।
चलिए, है ना, यहां पर फाइनल मैच हुआ, भारत मध्य प्रदेश जीता, किसको हराया? मुंबई को हराया। इसके अलावा देखो यहां पे छोटे छोटे और पॉइंट क्या है। कोच कौन था, सबसे महत्वपूर्ण इस पॉइंट को याद रखना, कोच, ठीक है भाई। सफलता में एक टीचर का हाथ होना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। नो डाउट परफॉर्मेंस तो हमारे स्टूडेंट करते हैं, लेकिन उसके पीछे कहीं ना कहीं एक टीचर का भी और एक कोच या प्रशिक्षक का भी बहुत बड़ा रोल होता है, जो ये बताता है कि करना कैसे है। आपको पता, मुझे उसको, उस टीचर को पता होता है कि स्टूडेंट कर लेगा, उसको कैपेसिटी कैपेबिलिटी सब पता होती है, लेकिन उसको करवाना कैसे है, उसको कैसे गाइड करना है, ये एक जो है ना दिशा निर्देश देना, ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, है ना। कहते हैं कि एक अनुभव जो होता है ना वो बहुत बड़ा काम करता है। तो जो मध्य प्रदेश टीम के कोच थे बच्चों, कौन थे? चंद्रकांत पंडित जी हैं। और आपको एक बात और बता दूं कि जो चंद्रकांत पंडित जी थे ये मुंबई के भी कोच रह चुके हैं। इनकी कोचिंग में, यानी कि जब ये कोच थे मुंबई के, तो दो बार मुंबई भी चैंपियन रहा है, दो बार विदर्भ रहा है, ठीक है। इन्हीं के कोचिंग में, या जब ये कोच थे किसके, विदर्भ के, तो विदर्भ ने भी याद रखना रणजी प्रतियोगिता जीती थी। और जब इस बार ये कहां के कोच बने, मध्य प्रदेश के कोच रहे हैं, तो इनके मतलब कह सकते हैं कि कोच में बच्चों, है ना, याद रखना, इनकी कह सकते हैं कि लीडरशिप में कहे या फिर कोच की बात कर लेते हैं, तो मध्य प्रदेश क्या बना, चैंपियन बन गया। मध्य प्रदेश के कप्तान कौन थे? मध्य प्रदेश जो रणजी ट्रॉफी है इसके कैप्टन कौन है? बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, याद रखना, आदित्य श्रीवास्तव। कौन है? आदित्य श्रीवास्तव, याद रखना, ये मध्य प्रदेश जो रणजी ट्रॉफी प्रतियोगिता जिसको कि मध्य प्रदेश ने इतिहास बनाया, इसके कप्तान कौन? तो बच्चों आदित्य श्रीवास्तव जी हैं। कौन है? आदित्य श्रीवास्तव। मुंबई टीम के कप्तान कौन थे? पृथ्वी शाह जी थे, ठीक है। पृथ्वी शाह तो आप सब जानते हैं, अवेयर हैं इनसे, शायद आदित्य श्रीवास्तव को आप पहली बार सुने होंगे, ठीक है। आदित्य श्रीवास्तव को यहां पर अधिकतम बच्चे जो होंगे, है ना, नहीं क्लास नहीं ले रहे हैं अमित यादव जी, ये तो स्पेशल इवेंट है जो कि मध्य प्रदेश के जो रणजी ट्रॉफी का इतिहास मध्य प्रदेश ने क्रिएट किया है। ये बस एक दस पांच मिनट का इवेंट है, इसके बाद क्लास ये ओवर हो जाएगी, कोई ऐसी क्लास स्पेशल नहीं है, है ना। तो याद रखना मुंबई का स्कोर देखो क्या था पहले पारी में। ये जो पहली पारी होती थी, पहली पारी में जो फर्स्ट जो पारी होती है, पहली पारी में मध्य प्रदेश का, सॉरी मुंबई का जो स्कोर कार्ड रहा पहली पारी में क्या था, तो पहली पारी में तीन सौ चौहत्तर रन बनाए मुंबई ने। पहली पारी में जो मध्य प्रदेश ने बनाए, ठीक है, तो मध्य प्रदेश ने पहली पारी में ध्यान रखना 536 रन बनाए, जो कि एक अपने आप में बहुत बड़ा रिकॉर्ड हो गया। और दूसरी पारी जो थी सेकंड इनिंग की बात करें, जिसे बोलते हैं फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग, ठीक है, तो फर्स्ट इनिंग में मुंबई ने बनाए थे 374 रन और सेकंड इनिंग में मुंबई ने बनाए 269 रन। ये मुंबई का स्कोर था, ठीक है, 374 और 269 ये किसका है, मुंबई का। और मध्य प्रदेश ने पहली जो फर्स्ट इनिंग थी या पहली पारी हम जिसे बोलते हैं, इसमें 536 रन बनाए और लक्ष्य कितना मिला मध्य प्रदेश को, 108 रनों का मिला, जिसे कि मध्य प्रदेश ने चार विकेट खोकर के पूरा कर लिया।
ठीक है, याद रखना मध्य प्रदेश ने चार विकेट खोकर के इसे पूरा कर लिया। मध्य प्रदेश के बच्चों जो ये 536 रन का स्कोर था, फाइनल में देखो तीन शतक मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों ने बनाए। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है, इस चीज को नोट करना। मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों ने, तीन खिलाड़ियों ने फाइनल में शतक बनाए। वो शतक कौन बनाए? यश दुबे ने बनाए 133 रन, जो कि मध्य प्रदेश के खिलाड़ी हैं, ठीक है, याद रखना है किसके, मध्य प्रदेश के खिलाड़ी यश दुबे ने 133 फाइनल में। शुभम शर्मा ने बनाए 116 रन, 116 रन। और रजत पाटीदार, ये रजत पाटीदार तो शायद आपने सुना होगा, बहुत पुराना नाम है, बहुत ही वरिष्ठ खिलाड़ी हैं, है ना, काफी सालों से खेल रहे हैं रणजी और मध्य प्रदेश के लिए। तो याद है रजत पाटीदार ने 122 रन बनाए। तो ये फाइनल में जो ये 536 वाला स्कोर था ना, इसमें ये तीन शतक लगाए हैं किसने, मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों ने। क्लियर? तो ये स्कोर कार्ड जितने भी इनको नोट करके रखिएगा, है ना, इन सभी स्कोर कार्ड को आप नोट करके रखिएगा। आओ भाई इसमें और पॉइंट को देखते हैं क्या है, है ना। देखो मध्य प्रदेश के सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन है? मध्य प्रदेश की तरफ से सबसे ज्यादा रणजी में किसने सबसे ज्यादा रन बनाए? तो बच्चों छह सौ अट्ठावन रन किसने बनाए? रजत पाटीदार ने बनाए, ठीक है। ये कितने मैच में? छह मैच में, ये भी याद रखना, छह मैच में रजत पाटीदार ने छह सौ अट्ठावन रन बनाए। यश दुबे दूसरे नंबर पर है, 614 रन बनाए यश दुबे ने। और 608 रन तीसरे स्थान पर कौन थे? शुभम शर्मा, जो कि तीसरे नंबर पर सबसे ज्यादा रन बनाने वाले मध्य प्रदेश के खिलाड़ी हैं, ठीक है। विकेट की बात करें, सबसे ज्यादा गेंदबाज जिसने की विकेट लिए, 32 विकेट किसने लिए? कुमार कार्तिकेय ने, ठीक है। ये बच्चों सबसे इनका श्रेष्ठ स्कोर क्या था? 6 विकेट लिए इन्होंने 50 रन दे करके, और इन्होंने सबसे ज्यादा 32 विकेट लिए मध्य प्रदेश के लिए, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है, ठीक है। और गौरव यादव ने कितने लिए? 23 विकेट लिए, ये मध्य प्रदेश के दूसरे सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी हैं। ये भी पॉइंट को नोट करना। बिल्कुल ये सब एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना। स्पेशली जो ये सबसे ज्यादा रन बनाने वाले ना, रजत पाटीदार और कुमार कार्तिकेय, ये दो नाम तो बहुत जरूरी रहेंगे, ठीक है। रजत पाटीदार और कुमार कार्तिकेय, ये दो सबसे महत्वपूर्ण नाम रहेंगे, इसको नोट करना, ठीक है। चलो भाई आगे इसी में आते हैं, देखो आगे बताते हैं बच्चों। ये देखो मध्य प्रदेश के अलावा ये जो मुंबई का स्कोर है या पूरे टूर्नामेंट का स्कोर कार्ड देखते हैं। पूरे टूर्नामेंट की बात करें तो देखो पूरे टूर्नामेंट में बच्चों चैंपियन कौन रहा? मध्य प्रदेश आपके सामने टाइटल है। रनर अप कौन था? विजेता, उप विजेता कौन है? मुंबई। और टोटल यहाँ पर टीम, टोटल कितनी टीमों ने भाग लिया? तो टोटल टीम 38, 38 टीम ने भाग लिया। और देखो यहाँ पे मैच कितने हुए? टोटल 65 मैच हुए। कितने? पैंसठ टोटल मैच हुए पूरे इस सीरीज श्रृंखला के दौरान, ठीक है। रणजी ट्रॉफी श्रृंखला के दौरान टोटल कितने मैच हुए? पैंसठ मैच हुए हैं। प्लेयर ऑफ द सीरीज, जिसे बोलते हैं man of the series, player of the series का मतलब क्या होता है? मैन ऑफ द सीरीज. तो मैन ऑफ द सीरीज किसे मिला है? याद रखना बच्चों, जो मैन ऑफ द सीरीज है, ठीक है, याद रखेंगे जो मैन ऑफ द सीरीज है ये किसे प्रदान किया गया? याद रखेंगे सरफराज खान को। ऐसा क्यों? क्योंकि पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा रन किसने बनाए? सरफराज खान ने बनाए। कितना रन बनाए? सबसे ज्यादा नौ रन बनाए मुंबई की तरफ से और चार शतक लगाए, ठीक है, कितने? चार शतक इन्होंने लगाए, इस पॉइंट को भी नोट करना, ठीक है। यहां तक कि फाइनल में भी इन्होंने शतक लगाया था मुंबई की तरफ से, है ना। सैम मुलानी, सैम्स मुलानी बच्चों याना, ठीक है, जो ये शम्स मुलानी है इन्होंने 45 विकेट लिए, जो कि सबसे ज्यादा विकेट लेने का रणजी ट्रॉफी का ये इस बार का रिकॉर्ड रहा, ठीक है। 2021-22 रणजी ट्रॉफी में 45 विकेट किसने लिए? शम्स मुलानी, जो कि मुंबई टीम के, इसको भी नोट करिएगा, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या है भाई साहब, है ना, नेक्स्ट क्या है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश का ये क्या रहा, एक है ना पूरा श्रृंखला का पदार्पण, मतलब श्रृंखला का जो एक जर्नी रही है, क्या रहा है यात्रा, है ना। तो यहां पर आप देखेंगे तो मध्य प्रदेश ने किस किस को हराया, मध्य प्रदेश ने एक भी मैच नहीं हारा और बिना हारे हुए मध्य प्रदेश ने यह टूर्नामेंट जीता है, ठीक है। इस पॉइंट को भी नोट करना कि मध्य प्रदेश इस बार के रणजी ट्रॉफी में एक भी मैच नहीं हारा और बिना हारे ये कहां तक पहुंचा, चैंपियन बना है। आइए देखें तो देखो एलीट ग्रुप में इसने गुजरात को हराया था, ठीक है, एलीट ग्रुप में गुजरात को हराया था, 106 रन से हराया था। फिर एलीट ग्रुप के ए में ही मेघालय को हराया था 301 रनों से। एलीट ग्रुप ए में केरल से ड्रॉ खेला, है ना। फिर 14 अंक लेकर एलीट ग्रुप ए के टीम, टीम शीर्ष पर ही, ए ग्रुप में मध्य प्रदेश कहां था, ए ग्रुप में था और शीर्ष पर पहुंच गया। क्वार्टर फाइनल में पंजाब को 10 विकेट से हरा दिया, है ना। सेमीफाइनल में बंगाल को हराया एक रन से और बच्चों फाइनल में जाकर के 41 बार के चैंपियन मुंबई को मध्य प्रदेश ने हरा दिया, ठीक है। चलिए तो फिर उम्मीद करता हूं कि आपने इसको समझा होगा और आपके लिए काम काफी यूजफुल रहा होगा ये सेशन, है ना। इन जितने भी पॉइंट मैंने बताए हैं, अगर आपने वीडियो अच्छे से नहीं देखा तो एक बार जो बच्चे लेट जुड़े हैं इसको पुराना शुरू से फिर से कर लीजिएगा, है ना। और जो बीच में स्टूडियो में की प्रॉब्लम की वजह से जो दिक्कत आई थी, क्लास शुरू की पाँच दस मिनट नहीं चली है, देखा होगा आपने, वो सिर्फ बैनर लगा था, उसको मैं हटवा दूंगा, उसको ट्रिम करवा दूंगा। और ये जो पूरी वीडियो रहेगी ये आप लोग अपने से कंटेंट को नोट कर लेना, है ना, इसके नोट्स बना लेना। और ये पीडीएफ भी हो सकेगा तो मैं इसको एप्लीकेशन पे अपलोड करवा दूंगा अभी, है ना, अभी आधे घंटे में ये पीडीएफ अपलोड हो जाएगी आप लोगों के पास, तो आप इसे वहां से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। exampur का ऑफिशियल एप्लीकेशन डाउनलोड करिए गूगल प्ले स्टोर से और वहां पर अपने आप को रजिस्टर्ड करके इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, ये तमाम सारा आपको मिल जाएगा, ठीक है। हाँ चलिए ठीक है, तो चलिए फिर मैं आप लोगों से अलविदा लेता हूं। Thank you so much. उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये सेशन समझ में आया होगा। टेक केयर बच्चों, बाय बाय, ठीक है, मिलते हैं फिर।